तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel always ज्ञान पर। मेरा नाम है उत्कर्ष और मैं आज आप लोगों के लिए लाया हूं 30 प्लस M.C.Q important question है, जो कि हर एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, जिसे कि मैंने जिसे कि मैंने तैयार किया है। तो देखते हैं कि आप इनमें से कितने क्वेश्चनों को सॉल्व कर पाते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। विश्व रंगमंच दिवस कब मनाया जाता है? 27 फरवरी, 27 मार्च, 27 अप्रैल, 27 दिसंबर। क्वेश्चन का जवाब देने से पहले वीडियो को कुछ समय के लिए पॉज कर लें, या अगर जानते हैं तो आप उसका जवाब दे सकते हैं, मैं आंसर बताऊंगा। इसका जवाब होगा 27 मार्च। 27 मार्च को विश्व रंगमंच दिवस मनाया जाता है। नींद की बीमारी किस मक्खी के काटने से होती है? नींद की बीमारी सीसी मच्छर के काटने से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एनोना स्क्वामोसा किसका वैज्ञानिक नाम है? सीताफल, पपीता, बबूल, इनमें से कोई नहीं। एनोना स्क्वामोसा यह सीताफल का वैज्ञानिक नाम है, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जीका वायरस किससे फैलता है? जीका वायरस मक्खी से, मच्छर से, सुअर से, बंदर से। जीका वायरस मच्छर से फैलता है। जीका वायरस मच्छर से फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, केनिया की आधिकारिक मुद्रा क्या है? केनिया की आधिकारिक मुद्रा रूबल, सीलिंग, जैरे, नोंगत्रुम। केनिया की आधिकारिक मुद्रा शीलिंग है। केनिया की आधिकारिक मुद्रा सीलिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्योटो प्रोटोकॉल। क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? ओजोन घटाने वाले पदार्थ, अनुवांशिक संसाधन, कार्ब कार्बनिक प्रदूषण, ग्रीन हाउस उत्सर्जन। इसका जवाब होगा ग्रीन हाउस उत्सर्जन। ग्रीन हाउस उत्सर्जन यानी कि पर्यावरण के लिए ये क्योटो प्रोटोकॉल इससे संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसका रासायनिक पाचन अमाशय से प्रारंभ होता है? अमाशय यानी कि स्टोमक से प्रारंभ होता है, तो वह होता है प्रोटीन, शर्करा, वसा, मांड। मांड यानी कि स्टार्च, ये है स्टार्च।
स्टार्च, लेकिन इसका जवाब जो होगा वह होगा प्रोटीन। आमाशय से प्रोटीन का पाचन होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। पंद्रहवां भारतीय दिवस, फिफ्टींथ प्रवासी भारतीय दिवस, यह मनाया जाता है 9 जनवरी को, जो कि 2019 में कहाँ प्रस्तावित है? यह कहाँ प्रस्तावित? तो अगरतला, जयपुर, बनारस, अहमदाबाद। यह प्रस्तावित है बनारस में। इसका आंसर होगा वाराणसी। इसका आंसर वाराणसी होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कान फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित होता है? कान फिल्म महोत्सव काफी प्रसिद्ध है, जो कि यह कहाँ होता है? ब्रिटेन, दक्षिण अफ्रीका, जर्मनी, फ्रांस। इसका जवाब होगा फ्रांस। कान फिल्म महोत्सव जो है वह फ्रांस में आयोजित किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेहरू रिपोर्ट कब प्रकाशित हुई थी? नेहरू रिपोर्ट कब प्रकाशित हुई थी? 1925, 1928, 1929, 1927। इस क्वेश्चन का जवाब होगा 1928। नेहरू रिपोर्ट 1928 में प्रकाशित हुई थी। अब आते हैं मोबाइल से क्वेश्चन। मोबाइल संचार में L T E, L T E का फुल फॉर्म क्या है या पूर्ण रूप क्या है? एल टी ई यानी कि जो हम लोग फोर जी मोबाइल यूज करते हैं वो एल टी ई टेक्नोलॉजी से युक्त होता है, तो इसका फुल फॉर्म है limited transmitted energy, long term evaluation, least effective transportation, none of these. इसका जवाब होगा लॉन्ग टर्म इवैल्यूएशन, यानी कि स्टेबिलिटी काफी अधिक होती है ऐसे फोनों में और ये लॉन्ग टर्म इवैल्यूएशन होते हैं, यानी कि इसका जवाब होगा लॉन्ग टर्म इवैल्यूएशन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। कौन सी बीमारी ब्लैक वाटर से संबंधित है? कॉलेरा, मलेरिया, रेबीज, इनमें से कोई नहीं। ज्यादातर लोगों को लगता है, जो आपका आंसर हो उसे कॉपी में नोट कर लें, टिक आउट कर लें। इसका जवाब होगा मलेरिया। अधिकतर स्टूडेंट जो है इसे कॉलरा मानते हैं। कॉलरा मतलब कॉलरा को ये मानते हैं कि ये ब्लैक वाटर फीवर है, क्योंकि वाटर की चर्चा की गई है, कॉलरा जो है वो वाटर से होता है, लेकिन सही जवाब होगा मलेरिया। विद्युत चालकता में दूसरा स्थान किस धातु का है? चांदी, तांबा, एल्युमिनियम। एंटी का मतलब यहाँ नन ऑफ दीज है, एंटी शॉर्ट में लिखा गया है, इनमें से कोई नहीं। सबसे अधिक चालकता होती है चांदी में, दूसरी होती है तांबा में, यानी कि इसका सही जवाब जो है वह होगा तांबा।
तांबा। दूसरा स्थान पूछा गया है सेकंड, तो यह होगा तांबा, और तीसरा जो होता है वो एल्युमिनियम ही होता है। गाड़ी की हेडलाइट में, गाड़ी की हेडलाइट में किसका प्रयोग होता है? उत्तल लेंस, उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, अवतल लेंस। गाड़ी में दो दर्पण का प्रयोग होता है, एक उत्तल और अवतल। यहाँ पे गाड़ी के हेडलाइट की बात की गई है तो गाड़ी के हेडलाइट में अवतल दर्पण का यूज होता है, लेकिन जब साइड मिरर की बात की जा रही है, साइड दर्पण की, तो वहां पे जो है वो उत्तल दर्पण यूज होता है। यानी यहाँ पे हेडलाइट है तो हेडलाइट के लिए अवतल दर्पण यूज होगा। अवतल दर्पण होता है क्योंकि ये प्रकाश को फैलाने का काम करता है और उत्तल दर्पण जो है वह प्रकाश को सिकोड़ने का काम करता है। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। प्रोजेक्ट धूप, प्रोजेक्ट धूप की शुरुआत किसने की? खाद्य विभाग, एफएसएसएआई, मानव संसाधन विकास मंत्रालय, इनमें से कोई नहीं। प्रोजेक्ट धूप एक विटामिन डी युक्त डी युक्त खाद्य पदार्थों पे जोर दिया गया है और यह देखरेख जो है वो खाद्य पदार्थ का वह F S S A I करता है, इसलिए इसका सही जवाब F S S A I होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जलीकट्टू, यह काफी न्यूज में कुछ दिन पहले जो है वो काफी चर्चा में था, जलीकट्टू, जिसमें कि सांड को नियंत्रण में किया जाता है। तो यह किस अवसर पे होता है? त्रिचूर, कार्तिगाई, ओनम, पोंगल। तो इसका जवाब होगा पोंगल। जलीकट्टू जो है वह पोंगल पर्व के उत्सव पे मनाया जाता है। पोंगल आपको यह जनवरी के समय में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कहाँ स्तूप नहीं है? सांची, भरहुत, धमेख, रांची। सांची, भरहुत, धमेख है, तीनों जगह पे स्तूप हैं, लेकिन रांची में जो है वह कोई स्तूप नहीं है। रांची झारखंड की राजधानी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अनुच्छेद 35 ए का संबंध किस राज्य से है? उत्तर प्रदेश, बिहार, अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर। अनुच्छेद 35 ए इसका संबंध जो है यह जम्मू कश्मीर से है। अनुच्छेद 35 ए क्या है, हल्का सा आपको बता देते हैं। अनुच्छेद 35 ए स्पेशल राइट है जम्मू कश्मीर का, यानी कि कोई भी नागरिक जो है वह जम्मू कश्मीर में ना जमीन ले सकता है, वहां पे शादी विवाह नहीं कर सकता है। अगर वहां का कोई नागरिक अगर बाहर निकल करके अगर किसी और राज्य के लड़की से या लड़के से शादी करता है तो जम्मू कश्मीर की नागरिकता जो है उसकी समाप्त हो जाएगी, ऐसा अनुच्छेद 35 ए में कहा गया है। तो अनुच्छेद 35 ए आजकल एग्जाम में पूछे जाते हैं क्योंकि धारा 370 के बारे में सभी लोगों को मालूम है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, सबसे अधिक गतिज ऊर्जा किसमें होती है? सबसे अधिक गतिज ऊर्जा ठोस, द्रव्य, गैस, इनमें से कोई नहीं। सबसे अधिक गतिज ऊर्जा गैसों में होती है। कारण इसलिए कि इनके इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स जो होता है वो काफी कम होता है, काफी वीक होता है, इसलिए इसमें गतिज ऊर्जा काफी अधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भस्म जिसे कि बेस कहते हैं हम लोग, इसका स्वाद कैसा होता है? खारा, खट्टा, मीठा, स्वादहीन। भस्म का स्वाद जो है वह खारा होता है। हीरा, हीरा है क्या? तत्व, यौगिक, मिश्रण, इनमें से कोई नहीं। हीरा एक तत्व है। तत्व इसलिए है क्योंकि यह कार्बन का, कार्बन का शुद्ध रूप होता है, इसलिए हीरा जो है वह तत्व है और कार्बन एक तत्व है जिसका कि परमाणु संख्या क्या होता है? छह होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एटॉमिक भार इसका बारह होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से किसके पास बिना वाल्व का हृदय होता है? जैसे मनुष्यों में वाल्व होता है, मनुष्य के हृदय में वाल्व होते हैं जो कि पंप करते हैं खून को, तो किसके पास बिना, यानी कि बिना वाल्व का हृदय होता है? सरीसृप, मेढक, मछली। सरीसृप वह प्राणी होते हैं जो आपको पानी में और स्थल दोनों में रह सकते हैं, जिसमें कि आपको सांप, मगरमच्छ ये सब सरीसृप में आते हैं। मेढक और मछली एंड नन ऑफ these, तो इसका जवाब होगा मछली। इसका जवाब होगा मछली। आगे क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, विधानसभा सदस्यों की संख्या अधिकतम संख्या कितनी होती है? विधानसभा सदस्यों की अधिकतम संख्या चार सौ तैतालीस, चार सौ चौवन, चार सौ अस्सी, पांच सौ। विधानसभा सदस्यों की अधिकतम संख्या जो है वह पांच सौ होती है। जैसे राज्यसभा के अधिकतम सदस्य कितने हो सकते हैं? दो सौ पचास हो सकते हैं। उसी तरह से विधानसभा सदस्यों की अधिकतम संख्या जो है वह है पांच सौ हो सकते हैं। पटाना किस देश का घास का मैदान है? ब्राजील, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया, श्रीलंका, इनमें से कोई नहीं। इसका जवाब होगा श्रीलंका। पटाना जो है वह श्रीलंका का घास का मैदान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रच्छन्न बेरोजगारी विशेषता है किसकी? उद्योग की, व्यापार की, कृषि की, यातायात की। यह काफी एग्जाम में पूछे जाते हैं और काफी इंपॉर्टेंट हैं। इसका जवाब होगा कृषि। प्रच्छन्न बेरोजगारी वह बेरोजगारी होती है जिसमें कि एक काम के लिए एक से ज्यादा लोग लगे हुए हैं, मतलब आवश्यकता से अधिक लोग उसमें लगे हुए हैं, तो वैसी बेरोजगारी को प्रच्छन्न बेरोजगारी कहा जाता है और वह है कृषि। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लोक लेखा समिति में कुल सदस्यों की संख्या कितनी होती है? पंद्रह, बाईस, तीस, पैंतालीस। लोक लेखा समिति में बाईस सदस्य होते हैं। लोक लेखा समिति में बाईस सदस्य होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वह खगोलीय पिंड जिसे रात की रानी कहते हैं, रात की रानी कहते हैं मंगल, शुक्र, चंद्रमा, बृहस्पति। मैक्सिमम लोगों को मंगल लगता है क्योंकि रात में यह दिखता है, लेकिन इसका जवाब होगा चंद्रमा। रात की रानी जो है वह चंद्रमा को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, समुद्री समीर बहती है कब? समुद्री समीर कब बहती है? तो समुद्री समीर ऑप्शन देखते हैं, दिन में, रात में, कभी भी, इनमें से कोई नहीं। इसका जवाब होगा दिन में। समुद्री समीर जो है वह दिन में बहती है। निम्न में से कौन एक देव नृत्य है? कथकली, मोहिनी अट्टम, कुचिपुड़ी, इनमें से कोई नहीं। देव नृत्य, इसका जवाब होगा कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी एक देव नृत्य है और यह आंध्र प्रदेश का है। आंध्र प्रदेश का नृत्य जो है वह लोक नृत्य यह कुचिपुड़ी है। कथकली, कथकली कहाँ का है? केरल का है। और मोहिनी अट्टम तमिलनाडु का है। कुचिपुड़ी जो है वह आंध्र प्रदेश का है। डॉक्टरी थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? फारेनहाइट, एडिसन या थॉमस एल्वा एडिसन की बात की गई है, गैलीलियो और none of these. Thomas Alva Edison ने बल्ब का आविष्कार किया था। इसका जवाब होगा गैलीलियो। डॉक्टरी थर्मामीटर का आविष्कार जो है वह गैलीलियो ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसकी कमी से दंत क्षय होता है? दांतों का गिरना किसकी कमी से होता है? जिंक, लोहा, फ्लोरीन, तांबा। इसका जवाब होगा फ्लोरीन। फ्लोरीन की कमी से दंत क्षय होता है। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन आज का, भारतीय सर्वेक्षण किसके अधीन है? पर्यावरण एवं वन मंत्रालय, गृह मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय।
भारतीय सर्वेक्षण जो है वह गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। यह गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। आपको गृह मंत्रालय से एक बात और बताते हैं, भाषा, भाषा भी जो है वह गृह मंत्रालय के ही अंतर्गत आता है और सर्वेक्षण जो है वह गृह मंत्रालय के अंतर्गत है। यह वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था। उम्मीद करते हैं कि आपको यह वीडियो काफी अच्छा लगा होगा। आप मुझे कमेंट में बताएं कि आपने इसमें से कितने क्वेश्चनों को सही किया और आपको यह वीडियो कैसा लगा मुझे यह बताएं। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और उनके नॉलेज को भी चेक करें। तो इसी के साथ और चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले ताकि हम ऐसे ही वीडियो लाएं तो आपको काफ़ी बेनिफिट हो।